Hello friends, this is Deepak Chauhan. दोस्तों, आज मैं कमरान भट्ट का एक डाउट लेके आया हूं, एक रिक्वेस्ट लेके आया हूं। काफी समय पहले उन, उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट किया था कि सर Reduced clause पर एक वीडियो बनाया जाए और Reduced clause को समझाया जाए। तो आज मैं कमरान भट्ट का ये डाउट लेके आया हूं। Reduced clause को मैं आपको समझाता हूं कि आखिर Reduced clause क्या होता है, उसको हम लोग कैसे समझेंगे और इसका सेंटेंस मेकिंग क्या होगा, ये मैं आपको सारी बातें बताने वाला हूं। उन्होंने और भी फ्रेजेस पूछे थे तो मैं आ, सारे फ्रेजेस को इसमें शामिल नहीं कर रहा। तो आज मैं आपको केवल Reduced clause बताने वाला हूँ। Reduced clause होता क्या है, उसके सेंटेंस मेकिंग क्या होगा, उसको समझेंगे कैसे, ये सारी बातें समझाने वाला हूँ। दोस्तों, कल ईद है, सबसे बड़ा त्योहार, और हमने कभी सोचा नहीं था कि हमको ऐसी ईद मनानी पड़ेगी, लेकिन अब क्या करें, हमें कोरोना से भी तो लड़ना है। सभी को ईद की दिली मुबारकबाद, सभी को ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आप सभी लोग अपने घर पर हैं, सेफ हैं और घर में ही रहकर हम लोग अपने तरीके से ईद मनाएंगे, बेहतर तरीके से मनाएंगे और अल्लाह की इबादत करेंगे। बस इसी कामना के साथ मैं अपना वीडियो चालू करता हूँ।
समझते हैं कि Reduced clause आखिर है क्या, इसको समझेंगे कैसे। Reduced relative clauses refer to the shortening of a relative clause. ये relative clause का शॉर्टनिंग फॉर्म है, छोटा रूप है, छोटा फॉर्म है, जिसको हम लोग शॉर्ट करके लिखते हैं, उसको हम लोग कहेंगे shortening of a relative clause which modifies the subject of a sentence. जो सेंटेंस के सब्जेक्ट को मॉडिफाई करता है, जो शॉर्ट फॉर्म है और सेंटेंस के सब्जेक्ट को मॉडिफाई करता है। दोस्तों, नीचे मैंने एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल दिया है, उस एग्जाम्पल से आपको समझ में आ जाएगा कि हम लोग Reduced clause को कैसे समझेंगे। जैसे एक सेंटेंस लिखा हुआ है बहुत बड़ा, मैं आपको बोल के बताता हूं। My friend sits down at his desk that is to the right of the stage. लेकिन हमें that is को हटा देना है, अगर that is को हटा देंगे तो रिड्यूस्ड क्लॉज हो जाएगा। आ, फिलहाल तो ये क्लॉज है, लेकिन अगर हम लोग that is को हटा दें, इसको मैंने काट दिया, अगर आप लोग ध्यान दें तो ये ऐसा बनेगा, my friend sits down at his desk to the right of the stage. तो यहाँ पर that is जो है वो एक्स्ट्रा है दोस्तों। Reduced clause बनाने के लिए हमको that is को हटाना पड़ेगा। हम लोग और आगे बढ़ते हैं। The chair that is next his desk is for the guest. फिर वही बात, that is को हटाएंगे तो हम लोग का शॉर्टेंड फॉर्म बन जाएगा, शॉर्ट फॉर्म बन जाएगा, जो कि Reduced clause होगा। और आगे बढ़ते हैं, the man who is seated beside the host is an actor.
जो होस्ट के बाजू में बैठा हुआ था वह एक एक्टर था। यहां पर भी हम लोग the man seated beside the host is an actor बोलेंगे। Who is को यहां पर हटाना है। कुल मिलाकर हमको कंजंक्शन और हेल्पिंग वर्ब को हटाना है। कंजंक्शन और हेल्पिंग वर्ब को हटाने से ये Reduced clause बन जाता है। और आगे देखते हैं, the show is broadcasted live in a studio that is situated in New Delhi. तो जो शो है वो ब्रॉडकास्ट होना है, लाइव ब्रॉडकास्ट होना है, स्टूडियो में ब्रॉडकास्ट होना है और that is situated in New Delhi. यहां पर भी हमको that is को हटाना है, डायरेक्ट हम लोग कहेंगे सिचुएटेड इन न्यू दिल्ली। तो दोस्तों हमें कुल मिला के ये समझ में आया कि Reduced clause को बनाने के लिए हमको कंजंक्शन प्लस हेल्पिंग वर्ब को हटा देना होता है और बाकी सब लिख देना होता है ताकि वो सेंटेंस शॉर्ट बन जाए। कुल मिला के कंजंक्शन और हेल्पिंग वर्ब हट जाए तो वो Reduced clause बन जाती है। और कुछ एग्जांपल लेते हैं जिससे हमको सारी बातें क्लियर हो जाएगी कि हम लोग Reduced clause को कैसे बनाना है। पहला sentence, the man who works at the company lives near my home. The man who works at the company lives near my home. ये सेंटेंस कह रहा है कि आदमी जो कंपनी में काम करता है मेरे घर के बाजू में रहता है, मेरे घर के करीब रहता है। The man who works at the company lives near my home. आदमी जो कंपनी में काम करता है मेरे घर के बाजू में रहता है, मेरे घर के करीब रहता है। अब इसको रिड्यूस क्लास बनाया दोस्तों। देखो रिड्यूस क्लास बनाने के लिए हमने लिखा the man working at the company lives near my home. Company में काम करने वाला आदमी मेरे घर के बाजू में रहता है। इस बार मैंने जो नहीं बोला, कंपनी में काम करने वाला आदमी मेरे घर के करीब रहता है। तो ये इसका रिड्यूस फॉर्म बना दोस्तों। Next sentence, the box which was in the almirah was made in India. The box which was in the almirah was made in India. अब इसका रिड्यूस फॉर्म बनाते हैं हम लोग, the box in the almirah was made in India. पहले सेंटेंस का मतलब ये हुआ कि the box which was in the almirah was made in India. जो डब्बा है, बॉक्स है जो अलमीरा में था इंडिया में बना था। डब्बा जो अलमीरा में था वो इंडिया में बना था, यहां पर कहा गया है। लेकिन रिड्यूस क्लास में इसका मतलब होगा the box in the almirah was made in India. अलमीरा का बॉक्स, अलमीरा में रखा बॉक्स इंडिया में बना था। यहां पर यह मतलब होगा जो वर्ड हमने यहां पर हटा दिया वही बात कि कंजंक्शन और हमें हेल्पिंग वर्ब को हटाना है। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, the man who was at the meeting spoke about his business. The man who was at the meeting spoke about his business. आदमी जो मीटिंग में था, आदमी जो मीटिंग में था अपने बिजनेस के बारे में बोला। आदमी जो मीटिंग में था उसने अपने बिजनेस के बारे में बोला। तो इसका रिड्यूस फॉर्म देखते हैं दोस्तों। The man at the meeting spoke about his business. The man at the meeting spoke about his business. Meeting का आदमी ने अपने बिजनेस के बारे में बोला। मैंने यहां पर जो शब्द का इस्तेमाल नहीं किया, जो लफ्ज का इस्तेमाल मैंने नहीं किया है। तो वही बात क्लियर हो रही है कि हम लोग ने ऊपर वाले सेंटेंस का who was को हमने हटा दिया है और बाकी पूरा वही का वो लिख दिया है, तो ये Reduced clause हो गया, ये शॉर्टेंड फॉर्म हो गया, इसका छोटा रूप हो गया, छोटा फॉर्म हो गया। Next sentence, the woman who was elected was very poor. The woman who was elected was very poor. महिला जो चुनी गई थी बहुत गरीब थी। महिला जो इलेक्ट की गई थी बहुत गरीब थी। अब इसका रिड्यूस फॉर्म देखिए दोस्तों, the elected women was very poor. The elected women was very poor. चुनी गई महिला बहुत गरीब थी। इलेक्ट की गई महिला बहुत गरीब थी। इलेक्ट की गई विमेन वुमेन बहुत गरीब थी, इस सेंस में आएगा। ये इसका शॉर्ट एंड फॉर्म हुआ। यहां पर भी हम लोग ने कंजंक्शन और हेल्पिंग अप को हटा दिया है। Next sentence, the dog that is lying on the floor won't bite. The dog that is lying on the floor won't bite. Won't जो है will not का शॉर्ट फॉर्म है, आपको पता ही है। कुत्ता जो फ्लोर पर लेटा था, कुत्ता जो फ्लोर पर लेटा था नहीं काटेगा। कुत्ता जो फ्लोर पर लेटा था नहीं काटेगा। कुत्ता जो फ्लोर पर लेटा है, दोस्तों यहां पर है आएगा, था नहीं। कुत्ता जो फ्लोर पर लेटा है नहीं काटेगा। कुत्ता जो फर्श पर लेटा है नहीं काटेगा। इसका रिड्यूस फॉर्म देखते हैं, the dog lying on the floor won't bite. फर्श पर लेटा कुत्ता नहीं काटेगा। अब मैंने यहाँ पर जो नहीं बोला, जो फर्श पर लेटा है, मैंने जो शब्द को हटा दिया है, तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे the dog lying on the floor won't bite. फर्श पर लेटा कुत्ता नहीं काटेगा। हाँ, बाकी कहीं पर होगा वो काट सकता है, लेकिन फर्श पर लेटा कुत्ता नहीं काटेगा, वो इस सेंटेंस से कह रहा है। यहां पर भी हमने इसको रिड्यूस करके that is को हमने हटा दिया है। नेक्स्ट सेंटेंस और last sentence, the house which was beautiful was sold last year. The house which was beautiful was sold last year. मकान जो सुंदर था पिछले साल बेच दिया गया। मकान जो सुंदर था पिछले साल बेच दिया गया। अब इसका रिड्यूस फॉर्म लेते हैं, the beautiful house was sold last year. सुंदर मकान पिछले साल बेच दिया गया। सुंदर मकान पिछले साल बेच दिया गया। इस सेंटेंस से ऐसा लग रहा है कि और भी मकान होंगे, कुछ सुंदर होंगे, कुछ बेकार होंगे, कुछ छोटे होंगे, कुछ बड़े होंगे, लेकिन हमने कहा कि सुंदर मकान बेच दिया गया, बाकी मकान को नहीं बेचा है। तो ये इसका रिड्यूस फॉर्म था। तो मुझे उम्मीद है कमरान भट्ट कि आपको आपका जो डाउट था वो क्लियर हो गया कि आपको Reduced clause कैसे बनाना है। और भी जो फ्रेजेस आपने पूछा था उसका मैं बहुत जल्द वीडियो बनाऊंगा। ओके, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें। चैनल में नहीं तो प्लीज Subscribe कर लीजिए, क्योंकि इस प्रकार के मैं बहुत से टॉपिक लेके आने वाला हूं जिसमें आपके भी डाउट रहेंगे, मेरे भी डाउट रहेंगे।
Thank you, धन्यवाद। बहुत जल्द मिलेंगे इसी प्रकार की नई कोशिश के साथ, नए प्रयोगों के साथ। Thank you.
Thank you very much मेरे वीडियो में आखिर तक रहने के लिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें। चैनल में नए हैं तो प्लीज Subscribe कर लीजिए, क्योंकि इस प्रकार मैं बहुत सारे टॉपिक लेके आने वाला हूं जिसमें आपके भी डाउट रहेंगे, मेरे डाउट रहेंगे। बहुत जल्द मिलेंगे इसी प्रकार की नई कोशिश के साथ, नए प्रयोगों के साथ, आपके मेरे डाउट के साथ। धन्यवाद, thank you very much, शुक्रिया। बहुत जल्द मिलेंगे और बहुत से को शेयर करना है। Thank you.